आइए सुनते हैं आज की मेरी नई कहानी। वीडियो का पूरा मजा लेने के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। मेरा नाम समीरा है, हम दो बहनें हैं और अब्बू मुल्क के बाहर काम करते हैं। हम अपनी अम्मी के साथ अकेली रहती हैं। जब ये हादसा हुआ उस वक्त मैं चौदह साल की थी और मैं सातवीं क्लास में पढ़ती थी, जबकि मेरी बड़ी बहन नाजमा सोलह साल की थी, जमा और दसवीं क्लास में पढ़ती थी। उन दिनों हमारे घर एक मेहमान आए जिनका नाम कादिर था, जो हमारी अम्मी के कज़न भाई थे। उनकी उम्र तीस साल होगी। अम्मी ने बताया कि यह तुम्हारे मामा हैं और कुछ वक्त यह हमारे साथ ही रहेगा क्योंकि उसका घर दूर था। वह हमारे शहर काम के सिलसिले में आया था। कादिर मामा अच्छे खासे खूबसूरत थे। वह सुबह होते ही काम पर चले जाते और शाम को वापस आते थे। वह हम दोनों बहनों को ट्यूशन पढ़ाते थे। अम्मी काफी खुश थी कि चलो फ्री में हम दोनों बहनों को नॉलेज मिल रही है। रात का खाना खाकर कादिर मामा छत पर सोने के लिए चले जाते थे। छत पर एक कमरा था, मैंने वो कमरा मामा को दे रखा था। अक्सर हम रात को तीनों उसने कमरे में चले जाते और देर तक बातें करते रहते। यूं समझ लें कि हमारी जिंदगी में रौनक आ गई थी। हर हफ्ते की रात मामा हमें खाना खिलाने बाहर ले जाते थे। खाने के बाद हम पार्क में चले जाते और रात को काफी देर तक वापस आते, क्योंकि अगले दिन हमें स्कूल से और मामा को ऑफिस से छुट्टी होती थी, इसलिए हम देर तक सोते रहते थे और फिर सुबह उठते ही गरम गरम नाश्ता मिलता जो अम्मी हमारे लिए बने होती है। एक रात ऐसे ही अम्मी किचन में खाना बना रही थी, मामा भी उनके पास खड़े थे। मैं किसी काम से किचन की तरफ आई तो मैंने खिड़की से अजीब मंजर देखा कि मामा और अम्मी किसी बात पर हंस रहे थे कि एकदम मामा ने आगे बका अम्मी के चेहरे को चूम लिया। लेकिन हैरत की बात ये थी कि अम्मी ने मामा की इस हरकत का कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि अपने कामों में लगी रही। मैं ज्यादा बड़ी तो नहीं थी, लेकिन इतनी नादान भी नहीं थी। मुझे मालूम था कि कादिर मामा अम्मी का सगा भाई नहीं है, बल्कि वह रिश्ते में उसका कज़न लगता है। उस दिन से मेरे दिल में उन दोनों के बारे में शक पैदा हो गया था। फिर मैंने उन पर नजर रखनी शुरू कर दी तो मुझे मालूम हो गया कि वह इस तरह की हरकतें अक्सर एक दूसरे के साथ करते हैं।
मेरे लिए ये परेशान कर देने वाली बात थी। मैं जानती थी कि अगर मेरा अब्बू घर पर होते तो अम्मी कभी भी कादिर मामा के साथ इस तरह की हरकत ना करती। फिर एक रात मैं किसी काम से उसके पास गई तो वह अपने कमरे में नहीं थी। उनका बिस्तर खाली था। फिर कुछ देर कमरे में इंतजार करती रही, लेकिन वह नहीं आई तो मुझे शक हुआ कि वह मामा के कमरे में ना गई हो। यह ख्याल आते ही मैंने तुरंत दबे पांव छत पर मामा के कमरे के पास गई तो देखा कि मामा के कमरे की बत्तियां बंद हैं। अगर बत्तियां जलती तो रोशनदान से नजर आ जाती। फिर मैं कमरे की खिड़की के पास आए और कान लगाकर अंदर की आवाजें सुनने की कोशिश करने लगी। जल्द ही मुझे उनकी आवाज सुनाई दी। वह मामा से कह रही थी कि मुझे अब जाने दो, अगर मेरी कोई बेटी उठ गई तो मुझे बिस्तर पर ना पाकर वह छत पर आ जाएंगी, और अगर उसने मुझे तुम्हारे कमरे से निकलते देख लिया तो ना जाने क्या सोचेंगी। लेकिन मामा को लगा कि दोनों लड़कियां सो रही होंगी और सुबह से पहले नहीं उठेगी, इसलिए तुम अभी मेरे पास रुक जाओ। और कुछ ऐसी बातें की जिसे सुनकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई। अब तो शक की कोई बात ही नहीं थी कि मेरी माँ के कादिर मामा के साथ गलत रिश्ता है। मैं कुछ देर वहां रुकी और खामोशी से वापस अपने कमरे में आ गई। यह सब देखकर मेरी आंखों से आंसू निकल रहे थे कि मेरी माँ अपने शौहर के ना होने पर दूसरे मर्द से ताल्लुक बनाए हुए है। मैं जानती थी कि अगर इस बात की खबर मेरे अब्बू को पता चली तो वह एक झटके मेरी अम्मी को छोड़ देंगे और घर से बाहर निकाल देंगे और हमारी फैमिली टूट जाएगी। ये बात सोचकर मेरा दिल लर्ज गया। मैं अब कुछ करना चाहती थी कि मामा इस घर से हमेशा के लिए चला जाए। काफी सोच विचार के बाद मेरे दिमाग में एक ख्याल आया और मैं सही समय का इंतजार करने लगी। फिर एक दिन मुझे मौका मिल ही गया। उस दिन अम्मी और मेरी बड़ी बहन बाजार गई हुई थी। मैं और मामा घर में अकेले थे। मैं मामा के कमरे में गई और उनके साथ बातें करने लगी। थोड़ी ही देर में दरवाजा खुला और और अम्मी घर में आई तो मैंने अचानक अपने कपड़े फाड़ डाले। मैं शोर मचाती हुई मामा के कमरे से बाहर निकली। मेरी अम्मी और बहन ने पूछा कि क्या हुआ, तुम्हारे कपड़े किसने फाड़े और तुम्हारी ये हालत किसने की? तो मैंने रोते हुए कहा कि मैं मामा को चाय पूछने गई थी तो उन्होंने मेरे कपड़े फाड़ डाले।
और मेरे साथ गलत काम करने की कोशिश की है। और तब परेशानी अम्मी का मुँह खुला का खुला रह गया। वह मामा को बुरा भला कहने लगी कि तुमने मुझमें और मेरी बेटियों में कोई फ़र्क नहीं रखा, तुम अभी के अभी यहाँ से दफ़ा हो जाओ। उन्होंने मामा की एक भी ना सुनी और धक्के मार मार कर घर से निकाल दिया। मेरी समझ में इस दिन यह बात आई कि एक माँ का किरदार जैसा भी हो वह अपनी बेटी में मामले में बहुत सख्त होती है। खैर, जो था मेरा मकसद पूरा हो चुका था, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मेरी कहानी कैसी लगी। दोस्तों, ऐसी ही औसम कहानियाँ पढ़ने और सुनने के लिए हमारे चैनल ऑसम कहानियाँ को प्लीज़ लाइक करना और अपने खूबसूरत दोस्तों के साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।